नमस्कार, स्वागत आप सभी का। चुनावी मौसम है, खबरों के खिलाड़ी के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं आपके सामने। किस तरीके की तस्वीर पांचों राज्यों में दिखाई पड़ रही है, खासतौर से हिंदी बेल्ट के राज्यों में। हमारे तमाम जो मेहमान हैं इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, इनकी टिप्पणी बहुत मायने रखती है, इनकी जो राय होती है वो वाकई में वोटर्स को भी, मैं ये, ये कहने में मुझे गुरेज नहीं है कि वोटर्स को भी प्रभावित करती है, क्योंकि बहुत सारे हमें कमेंट्स ऐसे मिलते हैं कि उनकी राय साफ होती है तब वो पार्टीज और लोगों के साथ जुड़ने की कोशिश करती हैं। इस कार्यक्रम के बाद हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है, हमारे साथ राहुल जी हैं, प्रेम जी हैं, समीर जी हैं, संजय जी हैं और हमेशा की तरह विनोद सर भी हमारे साथ हैं। सबसे पहले अब कार्यक्रम की शुरुआत ही मैं हिंदी बेल्ट के राज्यों के चुनावी मौसम के हिसाब से करूंगी। राहुल सर, जिस तरीके की तस्वीर इस वक्त हिंदी, खासतौर से हिंदी बेल्ट के तीनों राज्यों में, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में दिखाई पड़ रही है, अब सारी टिकट्स आ चुके हैं, जिस तरीके की तस्वीर थी वो लगभग साफ होती दिखाई पड़ रही है। क्या आप चुनावी माहौल देखते हैं इन तीनों राज्यों में? और फिर से घर को भूला कहते हैं, एक है ना कि भूला शाम को घर लौटा, वो लगातार BJP की तरफ से ये हो रहा था कि हम प्रधानमंत्री मोदी की बात करेंगे, कमल के फूल पे लड़ेंगे, लेकिन फिर सारे क्षेत्रीय नेता एक्टिव होते दिखाई। आपका इस पे क्या कहना?
एक तो बदलाव आपने खुद ही बोला कि जहां तक राजस्थान और मध्य प्रदेश का सवाल है, दो वहां के जो बड़े नेता हैं, एक Vasundhara राजे सिंधिया, दूसरा Shivraj सिंह चौहान। पहले ऐसा लग रहा था कि दोनों ही नेताओं को BJP ने साइडलाइन किया है, लेकिन अब ऐसा लगता है कि उनको आगे बढ़ाया जा रहा है, उनकी बात मानी जा रही है, उनको चुनावों में इस्तेमाल किया जा रहा है। तो एक बदलाव ये दिखाई देता है। दूसरा बदलाव जो भाषणों में विभिन्न नेताओं के दिखाई देता है, वो एक BJP के भाषणों की बात करूं तो उसमें एक दबाव दिखाई देता है जो कि जातिगत जनगणना के का दबाव दिखाई देता है, क्योंकि प्रधानमंत्री खुद ओबीसी की बात करते दिखाई देते हैं। हमें प्रधानमंत्री जो हैं वो करप्शन के इशू को आगे बढ़ा रहे हैं अपने ज़्यादातर भाषणों में। अगर हम राजस्थान में भाषणों की देखें तो उसमें वो जो उदयपुर की घटना है उसको बढ़ा रहे हैं, आतंकवाद का इशू आगे बढ़ा रहे हैं, जो मैं बोलूँ धार्मिक इंटॉलरेंस है उसका इशू आगे बढ़ा रहे हैं। तो इस तरह की बातें वो कर रहे हैं जो कि मुझे लगता है इसलिए की जा रही है। जैसे अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में जो मुख्यमंत्री हैं उन पे क्योंकि और कोई इशू जो है छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के बारे में वो हावी नहीं हो पा रहा है उन पे, तो वहाँ पर करप्शन का इशू उन्होंने आगे बढ़ाया है। उन्होंने कहा है कि जो पूरी सरकार है वो करप्शन में लिप्त है। जिस तरह से एक जो ऐप है, बैटिंग ऐप है, उसकी बात हुई, महादेव ऐप की बात हुई, उससे रिलेशन में जिस तरह की बातें आई, ईडी की आई, तो वो बातें हो रही। दूसरी तरफ से जो बात की जा रही है, जो कांग्रेस है या दूसरे खेमे हैं उनकी तरफ से जो बात की जा रही है, वो बात की जा रही है किस तरह से जो केंद्र सरकार है उसका ईडी का इस्तेमाल जो है वो कर रही है विभिन्न विपक्षी नेताओं के खिलाफ। और दूसरा उनकी बात जो दूसरे विपक्ष के नेता बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं उन्होंने जो काम किए हैं, जैसे छत्तीसगढ़ में जो मुख्यमंत्री ने काम किए हैं पिछड़ी जातियों को लेकर, बाकी सब काम किए हैं, उसकी बात वो कर रहे हैं। और दूसरा अगर हम राजस्थान की भी बात करें तो वहाँ पे भी वो अपने कामों को गिना रहे हैं। BJP का जो कैंपेन पूरा है वो प्रधानमंत्री और जो केंद्र सरकार है उसके कामों को लेकर उस, उन्होंने जितने बेहतरीन काम किए उसको आगे बढ़ाने का काम।
बिल्कुल, जो मैं समझ पाई राहुल सर की बात से कि BJP के पास PM Modi का ही सहारा दिखाई पड़ रहा है, लेकिन जो क्षेत्रीय नेता हैं कांग्रेस के पास, वो शायद एक मजबूत पावर नजर आ रहा है। कैसे देखते हैं?
देखिए, राजस्थान के संदर्भ में अगर बात करें तो राजस्थान में मजबूत लीडरशिप कांग्रेस के पास है। अशोक गहलोत और सचिन पायलट दोनों ही मजबूत नेता हैं, जनाधार वाले नेता हैं। आ, लेकिन इनके बीच में खटपट भी रही है और सुलह के भी संकेत दिए गए हैं। इसके बावजूद ये सच्चाई है कि ये दोनों नेता एक साथ मंच पर नहीं दिखे हैं। दूसरी तरफ जो BJP में दिखता है स्थानीय लीडर्स का एक चंक है, लेकिन Vasundhara राजे के समकक्ष कोई नेता नहीं है। तो Vasundhara राजे को पहले पार्टी ने पहली सूची में दरकिनार किया, बाद की सूचियों में उनको इंक्लूड किया और एक बार फिर जब एक दिन पहले गुरुवार को जब नरेंद्र मोदी जी सभा कर रहे हैं तो कहीं Vasundhara राजे दिखाई नहीं पड़ी उनके साथ। तो ये एक बड़ी बात है कि प्रधानमंत्री जी राजस्थान में जाएं और उस वहाँ की प्रमुख पूर्व मुख्यमंत्री जो पार्टी की उपाध्यक्ष रही वो उनके साथ मंच पर नहीं हो। तो एक बार फिर ये संदेश जा रहा है कि Vasundhara राजे को दरकिनार किया जा रहा है। तो Vasundhara राजे को दरकिनार करके BJP दो ही तरीके हो सकते हैं, या तो आप Vasundhara राजे को टिकट भी ना देते, कहते कि अब इनका इनकी ज़रूरत ही नहीं है, अब ये इनकी सेवा हमने ले ली है, इनका पूरा सम्मान है। लेकिन दूसरी तरफ आप उनको टिकट भी देते हैं, उनके समर्थकों को भी टिकट देते हैं। और दो दिन पहले सांसद बालक महंत बालकनाथ उन्होंने कहा कि भावी मुख्यमंत्री हैं Vasundhara राजे। तो पूरी तरह से BJP भ्रम में है कि वो भावी मुख्यमंत्री हैं और अगर भावी मुख्यमंत्री हैं तो उनको नरेंद्र मोदी जी अपने मंच पे क्यों नहीं आने दे रहे हैं। तो इस भ्रम का सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है BJP को होगा। और उसके बाद जो एक डिसिसिव फैक्टर होने वाला है वो है बागी। अब राजस्थान को बागिस्तान भी बोला जाने लगा है। तो ये जो बागी है, इसके बावजूद कि नॉमिनेशन फाइल नामांकन वापसी की तिथि खत्म हो चुकी है, तो अब ये स्थिति है कि हर पार्टी कम से कम 12-15 बागियों को, और BJP में थोड़ा ज़्यादा बागी हैं, और ख़ास करके जो सांस जिन सांसदों को टिकट दिया गया है वो लोग मुश्किल में हैं। तो ऐसी ऐसी स्थिति में आ, हमें लग रहा है कि जो BJP के पक्ष में थोड़े समय तक पहले कांटे की टक्कर में थोड़ा एज BJP को दिख रहा था, अब वो एज खत्म हो गया है।
वो नजर नहीं आ रहा, नजर नहीं आ रहा।
जी।
समीर सर, जैसा कि सर ने कहा कि जिस तरीके से कंफ्यूजन है, कभी आप मंच पर दिखाई पड़ते हो, कभी आप टिकट दे देते हो, कभी नहीं दिखाई पड़ते हो, ये BJP के भीतर का कंफ्यूजन क्या वोटर्स को भी कंफ्यूज करेगा, उनके ऊपर कोई असर आएगा?
देखिए, इस दो हज़ार तेईस के जो लोकसभा चुनाव, विधानसभा चुनाव हो रहा है राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी का स्टैंड बहुत क्लियर था कि हम हमारे क्षेत्रीय नेताओं के भरोसे नहीं रहेंगे, केंद्रीय नेता के भरोसे टीम रहेगी, मोदी और शाह संगठन देखेंगे, मोदी का चेहरा रहेगा और कमल के फूल के चुनाव लड़ेंगे। मोदी बोल भी रहे कि कमल का फूल हमारा चेहरा होने वाला है। मुझे ऐसा लग रहा है कि प्रधानमंत्री अपनी रैलियों के अंदर भी इस बात का जिक्र नहीं कर रहे हैं कि जैसे Shivraj सिंह चौहान के अगर अठारह साल हो गए तो अठारह साल के Shivraj के कार्यकाल का जिक्र नहीं करते, वो लगातार कांग्रेस के भ्रष्टाचार का जिक्र करते। राजस्थान में अशोक गहलोत के पहले Vasundhara का पाँच साल का कार्यकाल रहा है, वो उसका जिक्र भी नहीं करते। छत्तीसगढ़ में रमन सिंह पंद्रह साल मुख्यमंत्री रहे, वो उस पंद्रह साल से पाँच साल की तुलना नहीं करते। पूरे समय वह कांग्रेस से करप्शन का जिक्र करते हैं, जो जहाँ राज्य सरकार है उनका करप्शन का जिक्र करते हैं, केंद्र की पुरानी कांग्रेस सरकार का करप्शन का जिक्र करते हैं और अपनी उपलब्धियों का जिक्र करते हैं कि केंद्र में आने के बाद प्रधानमंत्री मोदी की योजनाओं ने कैसे लाभार्थी वर्ग तैयार किया और कैसे लोगों के लिए काम किया है। तो मुझे लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को ये बात को बहुत बेहतर अंदाज था, पहले से पता था कि अगर हम Vasundhara को चेहरा करके आगे लड़ेंगे तो स्थानीय स्तर पे जो उसका विरोध है संगठन में वह नुकसानदायक होगा। Vasundhara के पास पिछले पाँच साल की ऐसी कोई बहुत बड़ी उपलब्धियां नहीं रही है जिसको अशोक गहलोत के सामने एनकाउंटर किया जाए। मुझे लग रहा है यही सभी राज्यों में रहा। इसी कारण भारतीय जनता पार्टी ने तय किया कि प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे पर लड़के लड़ेंगे। लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी ने तीनों उम्मीदवारों को जो चेहरा प्रमुख नेता है, रमन सिंह है, Shivraj सिंह चौहान है, Vasundhara, तीनों को टिकट दे दिया। इसके पीछे भारतीय जनता पार्टी की ये रणनीति है कि अगर इन तीनों राज्यों के अंदर, जैसे राजस्थान और मध्य प्रदेश की अगर मैं बात करूं, अगर जैसे राजस्थान में 200 सीटों में से अगर भारतीय जनता पार्टी 100 102 सीटों पे पहुंचती है, बहुत मामूली मार्जिन पे पहुंचती है सरकार बनाने की स्थिति में, कुछ निर्दलीयों का समर्थन लेती है, तो ऐसी स्थिति में Vasundhara को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। क्योंकि पार्टी जानती है कि इस स्टेज में जहां पर बिल्कुल डावाडोल स्थिति, वहां पर कोई नया एक्सपेरिमेंट करने का स्पेस रहेगा नहीं।
समय भी नहीं।
अगर भारतीय जनता पार्टी 120, 122, 117 एमएलए लेके आती है राजस्थान में, तो निश्चित रूप से Vasundhara के अलावा कोई दूसरी अल्टरनेटिव पे पार्टी जा सकती है। यही स्थिति मध्य प्रदेश में होगी, यही छत्तीसगढ़ में होगी। क्योंकि लोकसभा का चुनाव तुरंत उसके बाद होने वाला है, तीन महीने के बाद, तो भारतीय जनता पार्टी कोई लोकसभा चुनाव को लेकर रिस्क नहीं लेगी, क्योंकि उनका पूरा फोकस लोकसभा चुनाव है। हालांकि ऐसा भी नहीं है कि इन नेताओं के कारण लोकसभा में सीटें मिलेंगी, लोकसभा में प्रधानमंत्री मोदी चेहरा होगा, लेकिन प्रदेश के अंदर जो आंतरिक गुटबाजी है उसे किसी भी तरीके से भारतीय जनता पार्टी 2024 तक बढ़ावा देना नहीं चाहती है। इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह की रणनीति रही है कि भले ही Vasundhara, Shivraj और रमन सिंह को अपन डाउन करो स्टेट में, लेकिन उन्हें दौड़ में बनाए रखो। और कई सांसदों को भी चुनाव में उतार दिया, तो वे कहते हैं ना कि वो कोहनी में कोहनी में गुड़ लगा दिया, तो सबको है कि भाई आप भी बन सकते हो, आप भी बन सकते हो, सब ऑप्शन है, आपस में अपने करते रहो, मेहनत करके जीतो, उसके बाद हम निर्णय लेंगे कि किसे बनाना है, आप में से किसी को बनाना है या कोई दूसरा नया अवतार आप निकाल के पार्टी को देना है।
हम्म सबके पास ऑप्शन है, आप भी बन सकते हो। हाँ, यानी वोटर्स पर कंफ्यूजन का कोई बहुत खास असर नहीं होगा, ऐसा ऐसा आपको लगता है?
नहीं, मुझे नहीं लगता ऐसा बहुत।
क्योंकि वोटर्स क्लियर होते हैं। विनोद सर हमेशा कहते हैं कि चिंतपुर जो मुद्दे होते हैं उनके वोटर्स पर कोई असर नहीं पड़ता।
संजय जी, कितना आपको लगता है कि जो क्षत्रप हैं हिंदी बेल्ट के राज्यों के, वो कितने मजबूत हैं और कितना मुकाबला कर पाएगी BJP उन क्षत्रपों का, क्योंकि वो केंद्रीय काम नहीं दिखा रहे हैं, वो जो जमीन पर उतर के काम किए हैं वो दिखा रहे हैं।
देखिए, जब हम बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी की या कांग्रेस पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस में छोटा सा डिफरेंस मैं बताता हूँ। भारतीय जनता पार्टी बड़ी स्ट्रेटेजिक पार्टी है और हर चीज़ को, हर प्लान को स्ट्रेटेजी बनाती है और एग्जीक्यूट ग्राउंड लेवल पे भी करती है। कहीं ना कहीं उसका कहता है भारतीय कांग्रेस पार्टी उसमें कहीं ना कहीं चूक जाती है, नो डाउट। अब मैं स्टार्ट करता हूँ छत्तीसगढ़। देखिए, छत्तीसगढ़ में आप देख लीजिए कि रमन सिंह ने बड़ा अच्छा काम किया। मैं देखिए कुरेज नहीं बोल रहे, जो अच्छा काम हो तो अच्छा बोला जाएगा। जहाँ तक ईडी की कार्रवाई की बात करते तो ईडी की कार्रवाई आज नहीं हुई, फरवरी में जो शादी हुई थी वहाँ से ईडी कार्रवाई स्टार्ट हुई, आते आते कि इनके दरवाजे तक भ्रष्टाचार की जो डायन है वो खड़ी हो चुकी है।
भूपेश बघेल की बात करें।
बघेल जी की बात कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनकी
हम्म
तो काम रमन सिंह का आपने अच्छा बताया भूपेश बघेल का?
नहीं, भूपेश बघेल वो कंफ्यूज कंफ्यूज है, भूपेश
नहीं नहीं सॉरी, बघेल साहब जो चीफ मिनिस्टर बघेल साहब की बात कर रहा हूँ, अच्छा काम उन्होंने किया, जो अच्छा काम उस तारीफ करनी चाहिए। लेकिन जिस तरह से लग रहा था कि कांग्रेस के लिए एक तरह से कैटवॉक जो रेड कारपेट वाला विजयश्री होगा, वो कहीं ना कहीं हमें नहीं लग रहा है कि जीत सकते हैं, सीट उनकी हो सकती ज़्यादा आ जाए, लेकिन जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने रिकवर किया या कवर किया तो बहुत सराहनीय है और स्ट्रेटजी के तहत ही कर पाए। और आप देखेंगे कि पूरे छत्तीसगढ़ में पिछले पाँच साल में, आप सब, मैं बार बार ही बोलता हूँ, आप लोग ज्ञानी व्यक्ति हैं, पाँच साल में भारतीय जनता पार्टी ने बहुत ज़्यादा ज़मीनी काम नहीं किया, ना ही वहाँ पे कोई नेता ऐसा मुझे दिखा या मैंने पढ़ा कि उन्होंने कोई आवाज़ जनता की उठाई। हाँ, छुटपुट छुटपुट घटनाएं होती रहती हैं, उसको घटना ही बोलूँगा क्योंकि सिचुएशनल आवाज़ उठाने को मैंने बोलता जनता की आवाज़ है। अब मैं आते हैं जहाँ पे मध्य प्रदेश में, अगर मध्य प्रदेश की बात की जाए, नो डाउट अट्ठारह साल से एक आदमी चीफ मिनिस्टर है, एंटी इनकम्बेंसी है, उसके बावजूद अगर उसको आप मैनेजमेंट कर लेते हो, उसकी एंटी इनकम्बेंसी को कम कर लेते हो, तो हमें सराहना करना चाहिए। और जिस तरह से जो जीता वो हमेशा लग रहा था कहीं ना कहीं कांग्रेस के हाथ में चुनाव है या कमलनाथ जी के हाथ में चुनाव है, तो वो चुनाव थोड़ा उनके हाथ से निकलता हुआ दिख रहा है पूरे पूरा। क्योंकि देखिए, हम बात करते हैं कांग्रेस की, अगर बात करें तो सेंटर नेतृत्व तो मुझे कोई दम नहीं दिखता है, जो है लोकल नेतृत्व, चाहे कमलनाथ जी हो चाहे दिग्विजय जी हो, लेकिन पूरा चुनाव मध्य प्रदेश कमलनाथ जी के कंधे पे है।
हम्म
तो नो डाउट वोटर या तो कमलनाथ जी को वोट दे रहा है या पंजे पे निशान पे दे रहा है, पुराना हो गया। अब अगर मैं बात करता हूँ यहाँ की, अभी उसको एमपी पे एमपी पे ले चलता हूँ सर, तीस सेकंड में खत्म कर दूंगा। देखिए, अब स्ट्रेटेजी को कैसे मैनेज किया गया, उन्होंने पिछले बार चुनाव जो हारे थे अट्ठारह में, वो आदिवासी बहुल था और चंबल क्षेत्र था, बड़े नेताओं को उतारा गया है, कहीं ना कहीं वोटर को इन्फ्लुएंस, मैं नहीं बोलता एमपी आ जाएंगे तो सारे विधानसभा जीत जाएंगे, इन्फ्लुएंस कर सकता है, थोड़ा सा प्रभाव डालता है, इस वजह से स्ट्रेटजी में अडॉप्ट किया गया है। अगर हम राजस्थान की बात करते हैं तो देखिए, राजस्थान में BJP के किसी भी स्टेट में देख लीजिए, लीडरशिप में हमेशा एक आदमी के कंधे पे लगता है कि सभी लोग सवार होकर चलना चाहते हैं, वो नरेंद्र मोदी का नाम है। तो लो, लो, जो सेकंड लेवल का लीडरशिप है, कहीं ना कहीं वो या तो एकदम भरोसे में है, ओवर कॉन्फिडेंस में है, या काम ही नहीं कर रहा है। तो कहीं ना कहीं इस लीडरशिप को जो सेकंड लेवल है, ए बी और सी क्लास के जो लीडर हैं, इनको कहीं ना कहीं अपने आप को उभारना पड़ेगा, जनता के बीच जाना पड़ेगा, अपनी इमेज बनाना पड़ेगा।
हम्म ये ये चिंता तो पिछले कई दिनों से, बिल्कुल।
वो हाँ, आप चाहे वो किसी भी स्टेट के चुनाव देख लीजिए, चिंता चाहे वो बिहार देख लीजिए, चाहे पंजाब देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में एक चेहरा आ गया, अदरवाइज उत्तर प्रदेश में भी चेहरा नहीं था। तो उसी तरह राजस्थान में सरकार तो बनने के चांसेस है, लेकिन वो वोट कहीं ना कहीं कमल पे या मोदी के चेहरे पे, ये वोटरों के जितने भी सेकंड क्लास जो लीडर हैं जिनका नाम हम ले रहे हैं, इनका बहुत ज़्यादा प्रभाव मुझे नज़र नहीं आ रहा।
हम्म।
चाहे वो कोई भी नेता, मैं किसी नेता का नाम लेना नहीं चाहता, कहीं ना कहीं वो
लेकिन विधानसभा चुनाव में जो वोटर्स होते हैं वो क्षेत्रीय काम ज्यादा देखते हैं, ऐसा माना जाता रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे का कितना असर होगा ये देखने वाली बात होगी। कार्यक्रम के अंतिम चरण में है और अंतिम जो कमेंट है वो मैं विनोद सर से लेना चाहूंगी। सर, छत्तीसगढ़ में रमन सिंह साढ़े चार साल कहीं नहीं दिखाई पड़े। BJP ने भी जिस तरीके की चर्चा की कि नहीं वो काम कर रहे थे, पर कहीं नहीं दिखा। गाय का मुद्दा हो, राम का मुद्दा हो, दोनों भूपेश बघेल ने भुना लिया और वोटर्स के बीच में उसकी छवि भी है। सेम यही प्रॉब्लम राजस्थान में भी देखने मिली। Vasundhara पूरी तरह से गायब रही और अब Vasundhara एक्टिव होती दिखाई पड़ रही हैं। हालांकि बहुत सारी पीड़ाएं भी वो कई कई मंच पर दिखाती दिखाती बिल्कुल रिटायरमेंट तक की बात कर देती हैं।
व्यक्त करते हैं, रिटायरमेंट तक की बात कर
और सेम यही कहानी Shivraj मामा की भी है। आप पूरा ये जो एनालिसिस है ये कैसे देखते हैं? और जो मैं कार्यक्रम की शुरुआत में कह रही थी कि छत्रप जो हैं वो पावर हैं इस वक्त कांग्रेस की चुनावी राज्यों में। सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी जिसकी चिंता वो खुद ही करती है भैया मेरे भरोसे कब तक
देखिए, पहले तो मैं संजय जी की बात से सहमत हूँ कि कांग्रेस और भाजपा में ये बुनियादी फ़र्क है कि भाजपा रणनीति के तौर पर बहुत सुनियोजित तरीके से, बहुत ही वेल प्लान तरीके से काम करती है और इसमें कोई दो राय नहीं है। और अटल जी के ज़माने में भी ऐसा था, जब प्रमोद महाजन, अरुण जेटली ये लोग रणनीतिकार थे तो भाजपा इस तरह से काम करती थी और कांग्रेस हमेशा उसका चुनाव बिखरा हुआ रहता है। ये कांग्रेस की एक मूलभूत समस्या है। आ, लेकिन पिछले कुछ चुनावों में कांग्रेस ने थोड़ा सा बदलाव देखने को मिला। जैसे हिमाचल में उसने बहुत बेहतर तरीके से चुनाव लड़ा, कर्नाटक में बहुत बेहतर तरीके से चुनाव लड़ा। उसी मॉडल को कांग्रेस अपना रही है छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में और मध्य प्रदेश में, तेलंगाना में भी, और मिजोरम को भी आप अगर जोड़ लें साथ में। जहाँ तक BJP की बात है, देखिए Vasundhara राजे और रमन सिंह के बारे में आपने ठीक कहा कि वो पाँच साल कहीं नहीं दिखाई पड़े और अब चुनाव के वक्त वो छत्र के रूप में अपना शेयर मांग रहे हैं पार्टी से। लेकिन Shivraj सिंह चौहान का फर्क है। Shivraj सिंह चौहान जब डेढ़ साल कमलनाथ की सरकार रही तो Shivraj सिंह चौहान तब भी सड़क जमीन पर थे, मध्य प्रदेश की जनता के बीच में थे और Shivraj सिंह चौहान कभी मतलब वो मुद्दे भी उठाते रहे, चाहे किसानों का मुद्दा हो, चाहे खाद का मुद्दा हो, कर्ज माफी का मुद्दा हो, वो सक्रिय रहे और उनकी सक्रियता के कारण ही मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार गई और BJP की सरकार दोबारा बनी। अब कैसे बनी, क्या बनी, वो अलग बहस है। तो इसलिए Shivraj सिंह चौहान का थोड़ा सा मामला अलग है, इसीलिए उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी वैसी नहीं है जैसी कि अठारह साल के बाद होनी चाहिए।
होनी चाहिए। हम्म।
<clears throat> ये अलग बात है कि उनके उनके खिलाफ जो एंटी इनकम्बेंसी है वो पार्टी के भीतर जाता है, पार्टी के बाहर कम है, पार्टी के भीतर ज़्यादा, और केंद्र केंद्रीय नेतृत्व में ज़्यादा है।
उनके भीतर ही है। हाँ।
वो इसीलिए उनको पहले पीछे किया गया, नाम नहीं लिया गया उनका दो तीन मीटिंगों में, बाद में आगे करना पड़ा, तो वो है। अब अगर चुनाव की बात करें तो देखिए मध्य प्रदेश में कमलनाथ जी ने मध्य प्रदेश छोड़ा नहीं, सरकार चली गई। आमतौर पर जो बड़े नेता होते हैं और खासकर कमलनाथ जी जिस प्रवृत्ति के प्रकृति के नेता माने जाते थे, कॉर्पोरेट टाइप के नेता, जिन्होंने कभी राज्य की राजनीति नहीं की थी, उनको मेरे हिसाब से तो वापस आ जाना चाहिए था केंद्र में। आराम से आईसीसी में बैठते, जनरल सेक्रेटरी इंचार्ज बन जाते, कुछ बड़ा पद मिल जाता, कोषाध्यक्ष बन जाते या शायद अध्यक्ष बन जाते रहते। लेकिन उन्होंने मध्य प्रदेश नहीं छोड़ा, उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष रहे, वो एक एक बेल्ट पर काम किया और इसका फायदा उनको इस चुनाव में मिल रहा है।
एक एक बेल्ट पर काम किया, चंबल पे काम किया,
उन्होंने जो कनेक्ट बनाया मध्य प्रदेश के लोगों से कि आज अगर हमारी टीम भी घूम रही है, देखिए अपने Amar Ujala के रथ, उनसे भी बात करिए तो सब कहते हैं कि कमलनाथ को लेकर ट्रैक्शन है वहाँ पर। अब कांग्रेस इस ट्रैक्शन को कितना बुना पाती है ये चुनाव के बाद पता चलेगा। दूसरा कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस एक एकजुट होकर लड़ती हुई दिखाई पड़ रही है। उसमें जो पहले कांग्रेस पिछले पंद्रह साल या 2003 के बाद से लगातार दिग्विजय सिंह की अलग चाल होती थी, सिंधिया जी की अलग चाल होती थी, कमलनाथ जी की अलग चाल होती थी, सुरेश पचौरी अलग चलते थे, सत्यव्रत चतुर्वेदी अलग थे, कई नेता थे, अरुण यादव, राहुल भैया।
यूनिटी
इस बार वो स्थिति नहीं, इस बार एक यूनिटी, यूनिफाइड, भाई कमलनाथ के अंदर इतनी उनका उन्होंने अपनी पकड़ बना ली है कि जिस जिन चैनल के एंकरों का बहिष्कार किया इंडिया गठबंधन ने, उनको उन उनको इंटरव्यू दे रहे हैं हेलीकॉप्टर बिठा करके, और कोई उसमें कुछ नहीं, कहीं चू आवाज़ नहीं उठी।
उनके सामने हेलीकॉप्टर में बैठ, यानी मध्य प्रदेश में कमलनाथ मतलब कांग्रेस हो गई।
कांग्रेस हो गई, मतलब भाजपा के कमल और कांग्रेस के कमलनाथ, तो ये लड़ाई हो गई भाजपा के कमल वर्सेस कांग्रेस के कमलनाथ के बीच में। तो ये मध्य प्रदेश की स्थिति है और इसी वजह से मध्य प्रदेश में कांग्रेस को बहुत उम्मीद है कि वो सरकार बना सकती है। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की। जैसा संजय जी ने भी कहा कि भूपेश बघेल ने बेहतर काम किया है आदिवासियों के लिए, किसानों के लिए, धान की खरीद की, गोबर गोठान योजना उनकी जो है काफ़ी जो बुनियादी काम, इसीलिए उनके खिलाफ कोई और वैसा मुद्दा नहीं मिला। और रमन सिंह जी तो घर ने तो कोई सक्रियता दिखाई नहीं। तो भ्रष्टाचार का एक मुद्दा आया जिसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी हमलावर है, और महादेव ऐप वाला खास करके, और जिस तरह से उनका नाम आ गया कि पैसे उनको दिए गए, हालांकि वो भी एक अपने आप में अजीब सी स्थिति है। हर्षद जांच का विषय है भाई, हर्षद मेहता ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते राम जेठमलानी के साथ कहा था कि हमने एक करोड़ रुपए नरसिम्हा राव को दिए, आज तक साबित हुआ क्या?
जांच का विषय है।
हुआ क्या? वो, वो, वो हर्षद मेहता ने, तो ये तो कोई हवाला डायरी में सबके नाम थे, जैन डायरी में किसी का नहीं आया। एक सहारा पेपर और बिरला डायरी भी आई थी जिसमें तमाम नेताओं के नाम थे, बाद में सुप्रीम कोर्ट ने उसे खारिज कर दिया। तो कोई किसी का नाम ले दे, जब तक भाई 508 करोड़ रुपए कोई 500 का नोट थोड़ी है कि आए और समीर जी आए और समीर जी ने संजय जी में डाल दिया। अरे 508 करोड़ रुपए कैसे दिए गए, कहाँ दिए गए, कैश दिए गए कि, कि हाँ तो जांच ये जब तक ये सामने आए विदेश में दिए गए कि देश में दिए गए, सामने कौन था, साथ में कौन था, बहुत सारे सवाल हैं।
तो वही तो जांच का विषय है ना।
तो ये अब ये कोशिश कर रही है BJP कि भूपेश बघेल पर यह आरोप चिपक जाए।
चुनावी मौसम,
चुनावी मामला हर पार्टी करती है। जैसे नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे का जो वीडियो आया मध्य प्रदेश में, उसको कांग्रेस उठा रही है, वो चिपका रही है राजनीतिक रूप से।
राजनीति,
तो अब मुझे लगता है कि भूपेश बघेल, ये सही है कि अड़सठ सीटें कभी BJP की भी नहीं आई थी छत्तीसगढ़ में, हमेशा वहाँ कांग्रेस BJP के बाद टक्कर का मुकाबला होता था, BJP आगे बढ़ जाती थी। एक बार तो कौन सा चुनाव था उसमें तो कांग्रेस के दफ्तर में पटाखे फूट गए थे कि बन गई सरकार, चरणदास महंत जब अध्यक्ष थे, लेकिन बाद में BJP निकाल गई। तो अड़सठ सीटें तो इस बार जाहिर है सरगुजा बेल्ट में कोई पूरी की पूरी सीटें आएंगी क्या? नहीं आएंगी। या बस्तर जहाँ चुनाव हुए वहाँ भी इस बार उतनी सीटें नहीं आएंगी। लेकिन अभी भी इस तमाम प्रचार के बावजूद छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले कांग्रेस को एज है, भूपेश बघेल को एज है, क्योंकि जो लोग हैं वो ये कहते हैं कि भाई भ्रष्टाचार हुआ होगा, जब जांच होगी तब होगी, हमारे धान का भाव तो बढ़ा है, हमारा गोबर तो खरीदा गया है। तो वो एक उनको जो है उनकी ताकत है।
यूएसपी ठीक मिली, हम्म
और एक छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया, ये नारा जो दिया भूपेश बघेल ने, ये भी असर करता है, क्योंकि क्षेत्रीय अस्मिता भी एक सवाल है। राजस्थान में जरूर मामला थोड़ा सा डामाडोल है, अब किसका है क्या है ये मेरे लिए बड़ा कहना मुश्किल है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने काफ़ी कोर्स करेक्शन किया है, जो Vasundhara जी को उनके लोगों को टिकट दे दिए सेकंड लिस्ट में, सेकंड या थर्ड लिस्ट में, और कोशिश की है कि बगावत जो है वो, वो दूसरा राजनीतिक ध्रुवीकरण के साथ साथ जो धार्मिक ध्रुवीकरण है उसको भी BJP वहाँ एक मुद्दा बना रही है उदयपुर की घटना को लेके। हालांकि उदयपुर की घटना में तुरंत कार्रवाई हो गई, अरेस्ट हो गया, सब हो गया, लेकिन ये भावनात्मक मुद्दे होते हैं तो उनका मुद्दा उठा। और मोदी जी सघन प्रचार कर रहे हैं और पूरा चुनाव मोदी जी के कंधों पर ही है तीनों राज्यों का, बल्कि आप मानिए तेलंगाना में भी मोदी जी प्रचार कर रहे हैं, मिजोरम वो नहीं जा पाए किसी कारण से या नहीं गए, अलग बात है, वहाँ भी उन्होंने वीडियो संदेश भेजा। तो मुझे लगता है कि ये पांचों राज्यों के जो चुनाव हैं, ये कांग्रेस इनको छत्र मॉडल पर लड़ रही है और BJP इनको केंद्रीय नेतृत्व के मॉडल पर लड़ रही है।
केंद्रीय, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बहुत ही जो अंत की लाइन थी विनोद सर की, वही हमारे पूरे कार्यक्रम का जिस थी कि क्षत्रपों के बल बल पर कांग्रेस बढ़त के साथ चुनाव लड़ने की कोशिश कर रही है और हो सकता है उसका इसको फायदा भी मिले, और अभी भी BJP की ओर से प्रधानमंत्री मोदी ही चेहरा है। जो पूरी बातचीत का सार मैं जो समझ पाई वो ये एक लाइन में कि बहुत जबरदस्त और कांटे का मुकाबला तीनों राज्यों में खासतौर से देखने को मिलेगा, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश। आपको Amar Ujala देखना है, चुनाव की अपडेट आपको यहीं मिलेगी। अगर आप हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं उस इलाके में जहां वोटिंग का दिन होगा तो आप ज़रूर वोट करेंगे, क्योंकि हमारा एक जो लक्ष्य है, एक मुहिम हमने शुरू की है, वोट करो, किसी को भी करो लेकिन वोट करो। Amar Ujala की इस मुहिम का हिस्सा बनिए और हमारा चुनावी रथ आपके इलाके में जहां चुनाव चल रहे हैं, चुनाव होने जा रहे हैं, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तमाम इलाकों में हमारा चुनावी रथ घूम रहा है। आप अपने मुद्दे रखिए, हम आपके मुद्दे को उन तक पहुंचाएंगे जहां से इसका निर्णय हो सकेगा। बहुत शुक्रिया आप सबका, मेरे तमाम मेहमानों का भी बहुत शुक्रिया। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे शो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और जो भी आप विषय इस कार्यक्रम में देखना चाहते हैं, हमें जरूर कमेंट के जरिए बताइए। अपना खूब ख्याल रखिए, त्योहारों का मौसम है, अपनों के साथ रहिए। आप सबको दीपावली की बहुत सारी शुभकामनाएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।